वन बैडरूम घर का नक्शा आज मैं ले आया हूँ, जो कि काफ़ी कम स्क्वायर फीट पे ये बना प्लान है। ये सभी वॉल मैंने फाइव इंच का लिया, आउटसाइड और इनसाइड दोनों वॉल मैंने फाइव इंच लिया। ये पार्टिसिपेंट वॉल सभी भी फाइव इंच रहेंगे। जिस साइड मैंने विंडो प्रोवाइड किया है, ये सभी मैंने विंडो छोड़ रहा हूँ। आपको पॉसिबल है तो विंडो छोड़ के आप बना सकते हैं प्लान। मैंने फ्रंट के साइड किचन दिया है। मैंने सभी साइड से विंडो प्रोवाइड करा हूँ। आपको जिस साइड से पॉसिबल है उस साइड से आप प्रोवाइड करके बनवा सकते हैं। ये सभी मैं विंडो को कलर कर देता हूँ, विंडो और वेंटिलेटर को। ये आप अपने हिसाब से साइज रख सकते हैं विंडो और वेंटिलेटर के। ये मैंने स्टेयर कैस दिया जो कि आगे की साइड मैंने दिया। आप चाहे तो आपके पास स्पेस नहीं है तो आप अंदर भी ले सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। दिस साइड एंट्री, एंट्री हो जाएंगे गेट। ये आप three feet size, three feet six inch, four feet रख सकते हैं। ये किचन है जो कि ओपन किचन लिया गया। ये किचन लिया गया, ओपन किचन है। इसका साइज लिया गया सेवन फीट टू इंच और this side five feet zero inch. Living three feet का लिया गया, ये थ्री फीट के गए रहेंगे, अप हो जाएगा स्टेयर के। टू फीट सिक्स इंच के स्टेयर लिए गए हैं। दिस साइड भी two feet six inch, three feet eleven inch ये लिए गए हैं। ये साइज है। टॉयलेट प्लस बाथ अटैच लिया गया, थ्री फीट नाइन इंच और फाइव फीट जीरो इंच ये साइज लिए गए।
कॉमन टॉयलेट बाथ है। बेडरूम, फर्स्ट बेडरूम के साथ ये प्लान है। सेवन फीट टू इंच और this side nine feet zero inch. Two hundred square feet पे बना प्लान है। ये eight feet into twenty five feet पे बहुत ही कम स्पेस में बना प्लान है। This side twenty five feet है। विंडो वेंटिलेटर, ऐसी विंडो वेंटिलेटर पोजीशन रहेंगे। ये विंडो आप अपने हिसाब से विंडो वेंटिलेटर साइज ले सकते हैं। कॉलम पोजीशन हो जाएंगे फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ। ये स्टेयर टॉयलेट बाथ के ऊपर से गया रहेगा। फाइव, सिक्स, सेवन और एट, एट कॉलम रहेंगे। Ten inch into ten inch का आप कॉलम प्रोवाइड करें। आपको नाइन इंच पॉसिबल है तो नाइन इंच करें। फोर सरिया टी ट्वेल्व एम एम का प्रोवाइड करें। ट्वेल्व एम एम का चार सरिया प्रोवाइड करें। बिल्डिंग कॉस्ट थ्री लाख तक में अच्छा सा प्लान ये बन जाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।